नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है M S S S C notes में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग पर्यावरण के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में बात करने वाले हैं। तो एक टाइप से इसको आप MOCK TEST समझिएगा कि पहले आप क्वेश्चंस देखिएगा, देन उसको अब आप आंसर देने का कोशिश करें। ये आपका जो आने वाला एग्जाम है, वे चाहे LIKHIT PARIKHSA हो, चाहे आपका HTET का परीक्षा हो या RTET, किसी का भी TET से रिलेटेड कोई भी एग्जाम हो, तो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इस वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। और उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी प्लेलिस्ट पे जाके और भी वीडियोस जो हैं उनको भी देख लीजिए, हो सकता है आपके एग्जाम में वे सारी चीजें काम आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है आपका कि टाइटन किस ग्रह की प्राकृतिक उपग्रह है? पता होगा आप लोगों को, उपग्रह जैसे पृथ्वी का क्या है, चंद्रमा है, तो टाइटन किसका उपग्रह है? तो बताइए दोस्तों, जल्दी से दिमाग पे जोर डालिए और ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए इसका आंसर हम लोग देखेंगे। तो क्या है, वे है शनि। किसका है ये? शनि का उपग्रह है। क्या नाम है? टाइटन। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, गिर वन्य जीव अभ्यारण्य किस वन्य जीव का संरक्षण करता है? गिर वन्य जीव अभ्यारण्य किस वन्य जीव का संरक्षण करता है? मतलब कि ये जो वन्य जीव अभ्यारण्य है इसमें कौन से जीव पाए जाते हैं, मीन्स कौन से पशु पक्षी या क्या है, तो वहां पे शेर है। कौन है? शेर होते हैं। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का कौन सा झीलों का शहर कहलाता है? ठीक है, मध्य प्रदेश का कौन सा शहर झीलों का शहर कहलाता है? तो इसका आंसर आप लोग देने का प्रयास करें। जहाँ पे झील ही झील पाई जाती है, पता होगा आप लोगों को, तो कहाँ है? वो है भोपाल। ठीक है, भोपाल में क्या है, बहुत ढेर सारी झीलें हैं, इसलिए उसको झीलों का शहर भी कहा जाता है। आगे देखिए, भूकंप की तीव्रता नापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? बहुत ही आसान प्रश्न है, आप लोगों को पता होगा कि जब नापा जाता है तो किस पे आता है, वे आता है सिस्मोग्राफ। ठीक है, सिस्मोग्राफ से नापा जाता है ना, और किस पे नापा जाता है, रिक्टर स्केल पे नापा जाता है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन, दही के निर्माण में कौन सा सूक्ष्मजीवी उत्तरदायी है? ठीक है, मतलब बताना है कि कौन से सूक्ष्मजीवी के कारण क्या होता है, दही का निर्माण होता है, तो वे है लैक्टोबैसिलस। किसके कारण होता है? लैक्टोबैसिलस के कारण होता है। ठीक है, बहुत लोगों को पता भी होगा। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि सूर्य के निकटतम कौन सा ग्रह है, सबसे पास ग्रह कौन सा है सूर्य का? बहुत ही आसान प्रश्न है, आप लोग सौरमंडल के बारे में पढ़े भी होंगे। तो कौन सा है? वे है हमारा बुध। ठीक है, कौन सा ग्रह है? बुध। बुध गलत लिखा हुआ है। चलिए आगे देखिए, खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है? खाद्य श्रृंखला के परस्पर समूह को क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर देने का प्रयास करें। तो क्या कहा जाता है? तो वे कहा जाता है खाद्य जाल, है ना। जैसे पता होगा आप लोगों को खाद्य जाल क्या होता है। जैसे चूहे को कौन खाता है, सांप खाता है, सांप को चील खाता है ना। तो इस टाइप से जो जाल बनता है, मतलब एक सीरीज बनती है, उसी को क्या कहते हैं, खाद्य जाल कहते हैं। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, भारत में हिमालय की सबसे ऊंची चोटी का क्या नाम है? तो इसका नाम बताएं, जो भारत में पाई जाती है और सबसे ऊंची चोटी है तो उसका नाम है माउंट के टू, के टू, के टू, ठीक है। जो के टू है, के टू जो चोटी का नाम रखा गया है के, के फॉर काइट टू, ठीक है, तो वे सबसे ऊंची है। आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? तो इसका आंसर देने का प्रयास करें। सिल्वीकल्चर, तो सोचिए सिल्वीकल्चर किससे संबंधित है? तो ये संबंधित हमारा वन एवं वन्य उत्पाद से। किससे? वन एवं वन्य उत्पाद से संबंधित है। क्या है? सिल्वीकल्चर। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण को बचाने के लिए चिपको आंदोलन से कौन सा राज्य जुड़ा है? बहुत ही ज्यादा कई बार पूछा गया प्रश्न, मैंने बहुत बार, मैंने भी कई वीडियोस में इसका नाम लिया हुआ है चिपको आंदोलन का। लोग क्या करते थे, पेड़ों से चिपक जाते थे, है ना। तो इसकी शुरुआत भी सुंदरलाल बहुगुणा ने की थी, पता होगा आप लोगों को, तो बताइए दोस्तों। तो ये है उत्तराखंड से, ठीक है। कहाँ से है? उत्तराखंड, जो कि बाद में फैला हुआ, फैल के ही मध्य प्रदेश वगैरह इधर सब, मतलब कई एरिया में ये जाके बड़ा हो गया था, ठीक। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि वायुमंडल की सबसे ठंडी परत कौन सी है? सबसे ठंडी परत कौन सी है? तो सबसे ठंडी परत है मध्यमंडल, बीच वाला, ठीक है। मध्यमंडल क्या है? सबसे ठंडा है। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है कि झूम खेती कहाँ होती है? तो झूम खेती कहाँ होती है? तो ये होती है मेघालय में। पता है कि वहाँ पे बारिश कैसी होती है? झूम झाम वाली बारिश होती है, तो इसलिए वहाँ पे खेती भी कैसी होती है? झूम वाली होती है। तो बस आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? इसका आंसर देने का प्रयास करें। विश्व ओजोन दिवस कब मनाया जाता है? तो कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये मनाया जाता है 16 सितंबर को। कब मनाया जाता है? 16 सितंबर। आगे देखिए अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, महासागरों में जल स्तर वृद्धि का क्या कारण है? किसके कारण महासागरों में जो जल होते हैं वे बढ़ते हैं? बहुत ही आसान क्वेश्चन है, पता होगा, थोड़ा सा अगर कॉमन सेंस लगाएंगे तो इसका आंसर दे, दे सकते हैं आप ना, कि किसके कारण महासागरों में पानी बढ़ता है। तो वे होता है ध्रुवीय प्रदेशों में बर्फ का पिघलना। जैसे मान लीजिए अगर हिमालय ही है, अगर हिमालय क्या है, बर्फ से बना हुआ है पहाड़, अगर टूट जाएगा तो क्या होगा बताइए? तो वे हो जाएगा ना कि बर्फ पिघलेगी तो क्या होगा, पानी पानी हो जाएगा, तो पानी बढ़ेगा, कहाँ जाएगा? महासागर में। अगला क्वेश्चन देखिए, धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? तो धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? तो बताइए, यह किसे कहा जाता है? ये कहा जाता है अयस्क को। किसको? अयस्क को कहा जाता है, ठीक है। तो ये हो गए सारे क्वेश्चंस। तो आपने इस क्वेश्चंस को कितना अटेम्प्ट किया? पंद्रह क्वेश्चंस थे, तो अगर ईमानदारी से आप लोग कमेंट करके हमको बता दें कि आप पंद्रह में से कितने क्वेश्चंस को अटेम्प्ट किए तो पता चलेगा कि आप कितना तैयारी हैं। और हाल ही में आपका HTET का भी एग्जाम होने वाला है, तो उसकी भी प्रिपरेशन आप लोग अच्छे से कर रहे होंगे, उम्मीद कर रहा हूँ। और, और भी कोई अगर आपका आसपास कोई एग्जाम है तो आप हमें कमेंट कर, कर सकते हैं, उसके लिए भी हम लोग फोकस करेंगे। ये स्पेशली आपके WRITTEN EXAM और HTET RTET तो सभी को देखते हुए बनाया जाता है, क्योंकि सारे क्वेश्चंस जो हैं वे कॉमनली हर जगह पूछे जाते हैं। और मॉडल भी मैं ऐसा लेता हूँ कि जो हर जगह काम आए क्वेश्चंस का। अगर कोई कमी रहेगी तो आप प्लीज़ कमेंट करके हमें बता दिया करिए। और वीडियो को हम और अच्छा कैसे कर सकते हैं, मीन्स कुछ भी अगर प्रॉब्लम हुआ करे तो आप प्लीज़ हमें कमेंट कर दिया कीजिए, जिससे आपका फीडबैक हमको मिलता रहे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपकी वीडियो पसंद आया होगा। तो अगर पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक दबा दीजिए और हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए। और बस मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।